लेकिन चुनाव से पहले राम मंदिर के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो जाना और gyanvapi masjid में भी मूर्तियों की पूजा शुरू हो जाना कहीं ना कहीं इस चुनाव के धार्मिकरण का पूरा माहौल आपको दिखा रहा है। अब बनारस का नंबर है। वैसे भी कहा जाता है कि अयोध्या के बाद काशी मथुरा बाकी है। इसका नुकसान भोली भाली जनता को उठाना पड़ता है, जो ना मंदिर चाहती है ना मस्जिद चाहती है, वो रोजगार, स्कूल और बेहतर व्यवस्थाएं चाहती है। नमस्कार, मेरा नाम राघव है और आप Molitics देख रहे हैं। एक फरवरी 2024 की तारीख हिंदुस्तान के इतिहास में धार्मिक मान्यताओं में एक और नया इतिहास जोड़ेगी। असल में बुधवार को जो वाराणसी की कोर्ट है उसके आदेश पर ज्ञानवापी परिसर में पूजा की अनुमति मिल गई। इकतीस साल पहले इसे रोक दिया गया था और वहां पर बैरिकेडिंग लगा दी गई थी, लेकिन बुधवार को जब ये फैसला आया तो उसके बाद महज 12 घंटों के भीतर मंदिर परिसर को साफ कराया गया, मूर्तियों को वहां ठीक तरह से व्यवस्थित किया गया और पूजा शुरू कर दी गई। अभी फिलहाल पूरे वाराणसी में हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है और तमाम श्रद्धालु उस परिसर के भीतर पूजा करने के लिए जा रहे हैं। अब बात करते हैं सिलसिलेवार तरीके से कि असल में हुआ क्या। असल में मस्जिद में बने व्यास जी के तहखाने में पूजा करने की जो मांग थी उस पर कोर्ट ने फैसला किया और पूजा करने की अनुमति दे दी। यह फैसला बुधवार को दोपहर तीन बजे आया। उसके बाद सक्रिय हो गया पूरा सिस्टम, पुलिस भी और डीएम भी। विश्वनाथ मंदिर के पुजारी ओम प्रकाश मिश्रा और गणेश्वर द्रविड़ ने ब्रह्म बेला यानी सुबह तीन बजे से चार बजे के मध्य जो समय होता है उसमें पूजा करने के लिए पूरी व्यवस्थाएं की गईं। उन्नीस सौ तिरानवे में यहाँ पूजा रोक दी गई थी और उसके पीछे कई कारण दिए गए थे कि इस परिसर को विवादित घोषित किया गया था, इसलिए यहाँ उन्नीस सौ तिरानवे से पूजा रुकी हुई है। इकतीस साल बाद आज उन सभी मान्यताओं की कोर्ट में जीत हुई और लोग पूजा करने के लिए जा रहे हैं। वाराणसी कोर्ट ने बुधवार को जो फैसला दिया उसमें कहा गया कि जो व्यास तहखाना है उसमें पूजा करने की अनुमति दे दी गई है। अब सिलसिलेवार तरीके से समझिए कि commissioner Kaushal Raj Sharma, DM S Raj Singhal दोनों देर रात ग्यारह बजे के आसपास वहां पहुंचते हैं। ग्यारह बजे के आसपास बैरिकेडिंग हटाई जाती है। साढ़े बारह बजे तक पूरी व्यवस्था कर दी जाती है, रास्ता बना दिया जाता है। दो बजे के आसपास पुजारी पहुंचते हैं और तीन बजे के आसपास पूजा का कार्यक्रम सही तरह से शुरू कर दिया जाता है। पूजा होने के बाद वाराणसी परिसर में सभी तरफ पुलिस चाक चौबंद व्यवस्थाएं बनाए हुए है और हाई अलर्ट घोषित कर दिया गया है। अब इसमें विवाद की स्थिति थी क्या? असल में विवाद ये है कि सुप्रीम कोर्ट का उन्नीस सौ इक्यानवे में एक वर्डिक्ट आया था कि जो मंदिर परिसर या मस्जिद परिसर जिस जगह पर हैं अब वो वहीं रहेंगे, उनमें कोई हेरफेर नहीं किया जाएगा। इस पूरे वर्डिक्ट में बाबरी मस्जिद को केवल अलग रखा गया था क्योंकि वो विवादित मसला था, उस पर फैसला आ चुका है। अब मुस्लिम पक्ष का कहना है कि उन्नीस सौ इक्यानवे के इस वर्डिक्ट के आधार पर, जिसे प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 भी कहते हैं, उसके आधार पर तो यहाँ पर मस्जिद थी तो इसे मस्जिद ही माना जाना चाहिए। लेकिन हिंदू पक्ष का कहना है कि हम उन्नीस सौ तिरानवे तक यहाँ पूजा कर रहे थे तो इस आधार पर यहाँ मंदिर है और इसे मंदिर ही माना जाना चाहिए। अब इस पूरे विवाद पर कोर्ट ने पूजा करने की अनुमति दे दी है। अब अगर कुछ ऐतिहासिक पहलू को हम देखें और उन पर बात करें तो ए एस अटेलकर की एक किताब है 1930 में जो उन्होंने लिखी थी, उस किताब में उन्होंने कहा है कि ये पूरे परिसर का जो ढांचा है वो जिन स्तंभों पे खड़ा है वो मंदिर के स्तंभ हैं। अगर इनके शिल्प को आप देखते हैं तो आपको पूरा अनुमान मिलता है कि यहाँ पर पहले मंदिर थे। कई लोगों के कई तरह के दावे हैं, लेकिन कोर्ट के इस फैसले के बाद से बनारस में राजनीति एक बार फिर से गर्म हो गई है। बनारस प्रधानमंत्री मोदी की लोकसभा सीट भी है। अब अगर वहां पर एक नया विवाद खड़ा होता है तो इसका फायदा किसको मिलेगा यह आपको तय करना है। लेकिन चुनाव से पहले राम मंदिर के निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो जाना और gyanvapi masjid में भी मूर्तियों की पूजा शुरू हो जाना कहीं ना कहीं इस चुनाव के धार्मिकरण का पूरा माहौल आपको दिखा रहा है। इससे कुछ दिन पहले अयोध्या धर्म में हुई थी और अभी तक वो कार्यक्रम चल रहा है। अब बनारस का नंबर है। वैसे भी कहा जाता है कि अयोध्या के बाद काशी मथुरा बाकी है, तो काशी का नंबर लगभग लगभग आ चुका है। इसका नुकसान भोली भाली जनता को उठाना पड़ता है, जो ना मंदिर चाहती है ना मस्जिद चाहती है। वो रोजगार, स्कूल और बेहतर व्यवस्थाएं चाहती है। लेकिन जब राजनीति धर्म की आड़ में अपने को बुलंद करने में लगी हो तो इसका फायदा सिर्फ राजनीति को ही मिलता है, जनता के हाथ में सिर्फ ठेंगा आता है। बाकी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए Molitics। हमारी खबर आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि ऐसी अपडेट्स आपको लगातार मिलती रहें। धन्यवाद।